शहीद शब्दी शुरुवात सबतो पहला इसलाम तर्म विच होई पर ओथे इसदा रुत्बा बड़ा शोटा सी जंगे ओहद विच दुश्मन फोजदे सूर में उमैद बिन कमिया ने करपांदा इहोजा वार कीता कि इसलाम तर्म देबानी हजरत मौम्मद साब जमीन ते ड सी के मर गया है ये जोदा है मौमद साब ने दंद टुटन दा रूक मादिन वाला धर्द सेलिया पर सी नहीं किती क्योंके जान प्यारी सी इसलाम तन विचे इस टुटे होई दंद नूवी केंदे हन के सड़े नभी दा सड़े रसूल दा दंद शेहीद होया पर इस करबला दे मदान विच हजरत मौमद साब दे दोते नूँ शेहीद कीता गया जिसनू कहा जन्दा है किंग ओफ मार्ट्रेस यानिके शेहीदा दा राजा ते जे होर पिछे चले जाए ता इसाही तर्म दे बानी जीजिस क्राइस नूवी सूली ते चड़ाके शेहीद कीता सूफी मत्त विच मंसूर नूवी सूली दे चड़ाके शेहीद कीता गया यहुदी तर्म विच भी बड़े वड़े शेहीद होए हन पर फेर वी इना सब्तों सेकड़े हजारा सालना बाद शेहीद होनवाले पंचब पाच्छे शिरगुरु अर्जन देव जीनू ही क्यों सर्ताज केहा जांदा है ते तुसी एवी ना समझेओ के अर्जन पाच्छा सेक्तरम दे पहले शेहीद सन इससे लिए असी उन्होंनों शेहीदां दे सर्ताज कहन दे हां सन 1925 विच डक्टर गंडा सेंग जी ने सेक फुलवाडी विच छपे अपने एक लेक विच पाई पहले सारे शेहीदां नहीं हकूमत वल्लों मौत ता फत्वा जारी कीता गया सी उन्हा कोल अपनी जान बचोंदा जिंदकी जोंदा कोई रा नहीं सी पर जदो अपा जहांगिर्दी ओटो बायोग्राफी तुसके जहांगिरी नू पढदे हां ता उदेच एक चैप्टर है अरजन का कतल ते जो तो फारसी दिया इनना लिखता दा अन्वाद कर दे हां ता जहांगिर केंदा है के यहां ता गुरू अरजन अपनी चूट जीत कान बंद करके इसलाम तरम कबूल कर लवे ते यहां फिर इसनू बेरैमीनल कतल कर दे यानि के गुरू सैब जी को अन्त मौत तो बचन दा एक दरवाजा खुला सी ते पंचम पाश्चा ने ओस मोके नू ठुकरा के अपने सिदानता दे कैम रेंदे होई शेहिद्दी नू चुणिया जदकी उन्हा तो पहला ए मोका होर किसे नू नहीं सी मिलिया के ओ अपने अकीदे नू छटके अपनी जान बाद्शा सी पर एक तेजीनल उपर दी हुई कौम दे रेबर नू गिरिफ्तार करना ते फिर एस तरह दर्दनाक तसिये दे के शेहिद करोन ली उसनों भी कोई चुठा या सच्चा पर कोई एक ठोस कारण जरूर चाहिदा सी पर जादा तरही ताहसकर इस मान शादत दे सक्सेस दारा चैनल ते तो अनू हमेशा पूरी सची ते सई जानकरी मिल दी है जी दी पोख लेके तो सी इस वीडियो ते क्लिक किता सी सो सब तो पहला अगल कर दे हैं शादत दे कुछ एहोजे कारना दी जो इन्ने वड़े ता नहीं सन के पंचम पाश्या वर्गे उच्च भी बैठाय अपनी बुकल विच पुराणे समय विच किया जान्दा सी के जीने वेख्यानी लहौर वेख्य कलान और चंदू बड़ा तेज बंदा सी कुछ आप काबल सी ते कुछ वगत ने साथ दिता ते फिर एक दिन एहोजा आया जोदो लहौर दरबार दे दरबारी दे के खड़ गया जीदे ब्राबर दी इजद जीदे ब्राबर दा रुत्बा इलाके विच होर किसे दर नहीं सी पुरोहित पोंचा सिदा शिरगुरु अर्जन पाश्चा दे दर बार विच ते उन्ना समने अपने लगते जिगर शिरगुरु हर गोबिंद राय ली चंदू द करें रिष्टा पका करके आया हैं उसनों दसंदिया इन्नी काली सी के उसे दा दरबार विची पहुंच गया जैद उसने दस्याके में रिष्टे दी गाल शिरगुरु रामदास जीदे पोत्रे ते शिरगुरु अर्जन देव जीदे पुत्तर हर गोमिद्राल चलाई है त तो उन्नु सदेनल रलाता मैंनु तो एंजी जापदा जिमें तुछ बारे दी इट चोक के गंदी नाली विच लाया हुए कई वारहं कारया बंदा बोलन लगा अपने शब्दां दा पार्णी वेखदा क्योंके दरबार विच सेक्स अंगत्ते वी कुछ लोग मुझूद स तो शामनु उन्डा ने रलके सलाख हिती कि आजता चंदु ने हद पार करती सिक्का ने रलके गुरू पाश्यानु चिठी लेक सारी गलबात कै सुनाई उदर अगले दो तेन दिना विच चंदु दे रिष्टेदार अने समझा आप जाके उसनों रिष्टेली मुना लिया कुछ दिना बाद जदो चंदु दे रिष्टेदार शगंदा समान लेके गुरू दरबार विच पहुंचे ता गुरू से अपजी चिठी पढ़ चुके सन गुरू से फरमाई चंदु ने गुरू रामदास जीदे कर दी बड़ी निंद्या किती है असी हुन एस रिष्टेली राजी नहीं है पर ए ना समझो कैसी हां करके रिष्टा तोड़ दिता ए रिष्टा चंदु दे कोड़े बोला करके डुटया है जेडा हाकम हुंदा है न उसनु ना सुनन दी आदत नी हुंदी पर जदो चंदु नु गुरु कर तो निकार दिता गया तो उगसे नल अंद्रों अंद्री रिज्जन लग पया इते आम तोरते इतहास विच ए परचारया जन्दा है के चंदु अपनी बेश्टी बरदाश्त नी कर सकया ते उसने समय दे हाकमान उपड़ का आके गुरु सैब जी नु गिर्फतार करवा के शहीद करवा दिता पर असल विच चंदु दी कोई अइनी ऐमियत नी सी के ओं हिंदोस्तान दे बाश्या तक पोंच कर सके ओस समय हिंदोस्तान दा गवर्नर सी कुलीज खान मुगल फोज दा कमंटर हुंदा से शेक फ्रीद बुखारी ते हिंदोस्तान दा बाश्या सी जहां गीर ते चंदु दा बस लहोर दरबार दा एक छोटा जय दरबारी ही सी अपनी पोच बताबक चंदु अपने दो मितर जर्नेला सुही कान ते सुलफी खान नूं हमला कर ली लेके आया सी जीना चो पहले सुही खान दी आवेच डिगन करके धर्दनाक मोथ होई ते दूसरे सुलफी खान नूं पेट दा धर्दी इनना पे अंकर होया कि ओ मोथ तो भाचना सकया दोवे जर्नेल पूरी त्यारी इनल फोज लेके करो तुरे सन पर दोवा चो कोई गुरु सही तक पहुच ही नी सकया पर चंदू तो पहला वी एक शक्ष एहो जा सी जो गुरु सहीब जिनू जानों बारंदी तमकी दे के आया सी ओधा नाम ता अपा सारे जान दी है क्योंकि अपा बचपन तो वह नाम सोन दी आ रहे है ते साड़े बच्या नू चंगा भी बड़ा लगदा है ओ नाम है बीरबल ए बीरबल पगवांदास राजपुद्धा नोकर हुंदा सी जो पगवांदास ने अपनी ती जोधा बैदे व्या विच अकबर नू धाज विच दिता सी एस ता असल नाम सी महेश दास ब्रह्मन ते अकबर ने इस ता नाम बदल के बीरबल रख्या सी शीर गुरु अरजन देव जी नू तमकी दिन वला ए पहला पापी सी दरसल एक दिन सिखा ने आके गुरु अरजन पाश्या मुरे बेंती की ती के गुरु सेब जी जेडे गुर सेगता हमेशा तो अडे चरना दे कोल रेंदे हन ओ ता गुरु सेबना दी बाणी तो चंगी तरा जानू हन पर साडे वर के दूर ता अडे रेन वाले सिख तो अडियां बाणीया नू पशान नी पोंदे ते शिरार्ती तता वलो जान बोज के कच्चियां बाणीया जोड के संगत नू पलेखा पाया जानदा है ओदो तान शिरी गुरु अरजन पाश्या ने संगत नाल वादा कीता के शित्ती ही में सारे गुरु से बाणना पगता ते रोशन तबाग सिखांद या बाणिया नू जोड के एक एहोजे गुरु गरंट दी संपादना करांगा जी दे विच कोई मलावट नी कर पाऊगा ते एस तों बाद कड़ी मेंत नाल दिन रात एक करके आद शिरी गरंट सेब जी दी संपादना कीती गई जीना नू अज जापा शिरी गुरु गरंट सेब जी दे नामनाल सतकार दे हम वैसे जेडी तकनीक गुरू सहीब जी ने शिर्गुरु ग्रंद सहीब जी दी संपादना समें 3700 साल पहला वर्ती सी अज भी उस दा अध्यन करके हरानी हुँगी है गुरुबाणी दे शब्द करम दे अंकान दे जानकार दस्ति हैं के पूरे शिर्गुर ग्रंद सहीब जी विच किते एक कन्ना भी वाद काटनी किता जा सकता शब्दान दे गिंते वी शब्द दे पिच्चे लिखी हुँगी जदो शिरी आद्गरण सहब जी दी संपादना किती जा रही सी ता कन्ना पीलू शज्जू ते हसन नाम दे चार कवी कठे हो के आए ते अपनिया लिखें लिखता नू आद्गरण सहब विच शामल कर ली के हा पर उनना दिया लिखता सिखी दी विचारता रणाल मेल नी पात्मा दी उस अकाल पुर्ख दी गल काटते अपनिये शेखियां वादसल इस गल तो खफा होए इना हंकारियां ने चुठियां सचियां गल्ला जोड़के जाके बीरबल को शिकायत कर देती ए ओही समा सी जदो राजगती ते जहांगीर नी उस ता पिता अकबर काबज सी ते भीरबल दा अकबर दे दलबार विच की रुटबा सी एत आपा सारे जान दे हां इना चारे कवियां दा चक्या चकाया भीरबल गुरु पास्चा नो तमकी दे के गया सी के मैं चले आँ हां अफगानिस्तान वाल ते जे मेरे उन तक तू अपनी ये सिकी दी दुकान बं मुझफर जाहिया ने इसनों अफगानिस्तान विची कतल कर देता सी एस तो लावा शिर्गुर अर्जन देव जी दा वड़ा पर आप्रित्वी चंद जो समझ दा सी के गुरु गद्दी दा वारस ओही है पर चोते पास्चा शिर्गुर रामदास जी ने काबलियत दे अध आरते छोटे पुत्तर शिर्गुर अर्जन देव जी नूँ पंजवा गुरु होंदा मान बक्षया एसली ओवी अक्सर लहोर दरबार विच चंदू दे नाल राल के शिकैता करदा रहेंदा सी सो एत असन गुरु सभी दे शेहिदी दे शोटे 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 कारल जिननों करन कह सकते हैं तो हुनकल करते हैं शादत दे मुख कार नादी उनना समय विच हिंदुस्तान दे इलाके इसलाम दा एक बड़ा वड़ा तार्मी कागूँ होया सी शेक एमद सरहंदी इस शेक एमद दे जीवन दा बस को टीचा सी के डुरा के वर्गला के या परमा के किसे व प्यार सी अपने तर्मिनाल दरसल इसलाम तर्म्दी एक बड़ी तगड़ी मानता है कि हर 1000 साल बाद इसलाम नो दुबारा जोधा करनिवाला इसलाम दा कि अधिर्धक्रेथा नियुक्त कर लगाएं एक अल्ला सोच सोच के बड़ी हरानी हुंदी है कि साड़ी कौम किन्नी शेती मगर लाग जांदी है जित्ते आज फतेगर सहब गुरू का रश्य शोबत है तो थोड़ी जी दूर ही सरंदीदी धावी बढ़ी होई है ते साड़े सेक की करते हन पोते सरंदीदी थांते जाके ह अलाकि आप आगे चलके वेखांगे के इस सरंदी नहीं सब्तों वड़ा कारण बनना है गुरू सैब्दी शेह दीदा पर एस सरंदी धी खेड ओधों खराब हों लग पई जुदो पंचम पाश्य शिर्गुरु अर्जन देव जी ने इलाके विस सिखी दा परचार करना श सालन दी मेंत नाल पर मां के लाल्च दे के या ड्रा के हॉली हॉली मुसल्मान बनाया गया सी सरंदी दीता रातां दी नींध राम हो गई उसनों अपने सारे सुपने तोटदे नजरा रहे सन्थ हुने कवार अपा सरंदी दी गालनू इत्थे रोक के हुन मुगल की सी अगे चलके कहानी नाल अप पे जुड़ जाओगा एस समाहे मुगल बाश्या अकबर दी राजदा अकबर 14 साल दी छोटी जी उमर विछी तखते काबज हो गया सी ते उसने अगले 19 साल तक यानि के लगबक 20 सदी तक राज किता उसता पुतर जांगीर एवेक वेक के तर्फदा रेंदा सी के मेरी सारी जुवानी लंग चल ली है आखर मेरा बाब मर्दा क्यों नी मैं कदो तकते बैठांगा उसने कई वार अकबर नो जैर दे के मारंदी कोशिश भी किती पर अकबर खुश किसमिती नाल बात जांदा सी इस गम विच डुबके जहांगीर शि जादा गर्क गया सी के दिहाडी दी चार-चार सेर श्राब पी जांदा सी अपने पुत्तर नू सारा दिन नशेविच तोत्व एक के अकबर दा मन चक्या गया उसने पक्का मन मना लेया सी के जे ए निशेडी गदी ते बैठ गया ता मेरे राजदा सत्यानाश कार देऊगा मैं अपने राजदा वारस जांगीर नू नी उसने पुत्तर खुसरो नू बढ़ाऊंगा जदो इनना सारी गल्लादा पता जांगीर नू चलिया तो उसने कुछ-कुछ मौका संभालिया बमारी समय अपने पिता दी सेवा किती ओधिया कदी लता कोड़ते कदी बावा कोड आकर कार हौली हौली अकबर नू मना के तख़त दा वारस बनन विच कामियाब होई गया जदो कोई चीज लगबग चोली विच डगदी डगदी रह जवे ता दुख बढ़ा होंदा है जदो वो चीज होवे एशिया दी सबतो वड़ी सल्तरत दी बादशाहत ता फर दुख खोना लाजमी है नाले मुगल खांदान दीता एही रीद सी के राज लिती विच कोई प्राणी कोई प्यों नी उन जांगीर नू तख़त मिल्दा वेक उसदा पुत्तर खुसरों बागी हो गया जांगीर ने उसनों जिवे तिवे आगरा पेज के उते नजर बंद करवा द सो जांगीर ने अपना राज बचोन लिएक जुगत लड़ाई उसने सरहंदी नू अपने नाल रला ला लिया ओही सरहंदी जी दी आपा पहला गल किती सी जो मुसलमाना दा एक बड़ा तगड़ा तारमी कागू सी सरहंदी नूए साफ दिखी जानदा सी के जे जहांगीर सरकारी स्पोर्टों दे नाल रहोगी तो इसलाम दा जिन्ना चाहे परचार कर सकता है जिस नाल उस दी मौमत साब दा अवतार बनन दी दावेदारी मजबूत हुंदी जाओगी जांगीर नू एस ही के जिनने लोग सरंदी दे मगर वत तो वद लगनगे उननी मेरी तरम बदलोना शुरू कर दिन दे हन पर अज भी सरंदी नू अपना टीचा पगोन विच जो सब्तोव दीरुकावट नजर आ रही है ओ है शिरगुरु अर्जन पास्चादा कर खारता ओदे मन विच कदों दी सी पर पहला हो कुछ कर नी पार रहा सी पर होन समीकरन बदल च के सन होनों हिंदोस्तान दी हकुमत तो कुछ भी करवा सकदा सी होनता बस उसनों अपनी कारवाई शुरू कर ली एक बहानने दी लोड सी एस मौके दी ताक विच सरहंदी ने कई महीने गुजार दिते पर गुरु सहब जी कुछ एजेहा कारवी ता नहीं रहे सन जिनू गै अरोप मड़के गुरु सहब जीनू गृफ्तार कर ले गया आखर की चुठे अरोप लाइगे सन गुरु सहब ते की सी ये पूरा मामला एस सब जानांगे अगले विडियो विच ते नाल ही विखांगे एस महानशा आदत दा ओ असल द्रिश जो मैं दावे नल कह सकता हां कि आज तक किसे चितरकार ने उकेरंदी हिम्नती नी वखाई जो कुष अपा एस तस्वीर विच वेख रहे हां ए महानशा आदत ए दिन आलो कई गुणा वाद दर्दनाक सी की कुष वापरे ऐसी गुरु सहब जीनल ए सब आपा जानांगे अगले विडियो विच जे तुसी सेटा बड़ी मेंत नाल त्यार किता होया ए शबील वाला वीडियो देख्या है या नई ते जान तो पहला कमेंट बॉक्स विच वाईगुर जी लेके अपनी हाजरी जरूर लवा देओ वाईगुर जी का खाल साव वाईगुर जी की फते